सब्सक्राइब तू डॉक्टर शिवम्स मेडिकल लेक्शर एंड प्रेस द बैल आइकन सो दाट यू कि अब्रिवन आज की वेडियो में हम बात करेंगे और्बिकुलारिस ओक्यूली मसल के बारे में यह और्बिकुलारिस ओक्यूली मसल है यह आई के आसपास सराउंडेड मसल है सर्कुलर मसल इसके तीन पार्ट होते हैं और्बिटल पार्ट पाल्पेबरल पार्ट और लेकराइमल पार्ट हम बहुत इजी लैंवेज में से समझते हैं और्बिटल पार्ट जो होता है वो मारा orbit का margin से originate करता है जो कि upper medial margin है इसका जो insertion है वो medial palpabral ligament है जो medial side of eye की तरफ होती है इसका जो action है वो है eyes को close करता है forcefully जैसी कुछ emergency contact आता eyes के तरफ और इसका जो innervation है वो facial love है अब हम दूसरे पार्ट की बात करते हैं पार्ट नाम से पता चल रहा है ये medial palpabral ligament से originate करेगा और ये lateral eyelids की तरफ जाके attach हो जाता है इसका क्या काम होता है इसका close करता है इसको gently और इसका भी innervation 7th cranial nerve यानि आपका facial nerve से है तीसरा पार्ट है lacrimal part नाम से पता चल रहा है lacrimal bone से इसका origin होगा और ये आपका medial eyelids की तरफ जाके attach हो जाएगा जो इसका action है वो होगा कि squeezes lubricating tear against eyeball जो भी tears आते हैं उसको lubricate करता है squeeze करके eyeball के अंदर और जो इसका cranial nerve supply है वो है 7th cranial nerve यानि facial nerve इस image में आप clearly देख पा रहे हैं आपका orbicularis ocular muscle के बारे में ये जो orbital part है वो surrounding part है और जो palpabral part है वो eyelids की तरफ बला part है Thank you so much So I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो को like करें और share करें जाद जादा साथी comment section में अपने doubts बताए मुझे ताकि मैं उन्हें बहुत जल्दी सी जल्दी clear कर पाऊं Thank you and wish you a very happy and healthy life आए